नगर परिषद आयुक्त के पद ग्रहण पर हंगामा, महिला पार्षद पर कॉलर पकड़ अभद्रता का आरोप। Churu नगर परिषद में बुधवार को उस वक्त हंगामा हो गया जब आयुक्त पद पर रजत जैन ने कार्यभार ग्रहण किया। मामला इतना बढ़ा कि नगर परिषद देखते देखते छावनी में तब्दील हो गई। यहां आरएसी का जाब्ता तक तैनात करना पड़ा। कांग्रेस पार्षदों ने आयुक्त का घेराव करते हुए उस पर गुंडागर्दी करने का आरोप लगा दिया। आयुक्त ने वार्ड बावन के पार्षद और प्रतिनिधि पर गाली गलौज कर कॉलर पकड़ अभद्रता का आरोप लगाया। आयुक्त ने पूरे मामले को लेकर कोतवाली पुलिस को रिपोर्ट दी है। आयुक्त रजत जैन ने बताया कि स्वायत्त शासन विभाग राजस्थान के आदेश पर उसे अधिशासी अधिकारी नगरपालिका श्री माधोपुर के कार्य के साथ साथ आयुक्त नगर परिषद Churu के पद का कार्य करने हेतु पंद्रह दिन के लिए अधिकृत किया गया है, जिसकी पालना में उसके द्वारा नगर परिषद Churu में आज आयुक्त पद का कार्यभार ग्रहण कर लिया गया। जब वह आयुक्त के कक्ष में बैठकर कार्य कर रहा था, तभी साढ़े दस बजे के करीब वार्ड बावन की पार्षद और उसका पति वहां आए तथा उसके साथ गाली गलौज करने लगे। महिला पार्षद ने उसकी कॉलर पकड़कर उसे कुर्सी से उठाने लगी तथा अभद्रता करते हुए धमकी दी। आयुक्त ने बताया कि उन्होंने धमकी दी कि वे उसे एससी एसटी और पोक्सो एक्ट के मामले में फंसा देंगे। तभी उसके कक्ष में बैठे नरेंद्र सैनी व ताराचंद सैनी तथा रमजान खान ने बीच बचाव किया। इतने में पुलिस आ गई।
करते यहाँ पे आ, कोई सी, सीताराम जी के नाम से एक जनप्रतिनिधि के शायद प्रतिनिधि हैं वो वो आए और उनके साथ जनप्रतिनिधि हैं चंदा जी, वो आई और उन्होंने अभद्रता करी मेरे साथ, मेरे को कॉलर पकड़ के खींचने की कोशिश करी और बल्कि बल्कि ज्वाइन क्यों ही मुझे अभी पंद्रह बीस मिनट ही हुई थी, उसके तुरंत बाद ही वो इस तरह की अभद्रता करी। तो इस तरह ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई प्री प्लान था सारा कि कल मुझे धमकी मिली और ये स्थिति हुई। इसके लिए मैंने थाना थानाधिकारी को पत्र से अवगत करा दिया गया है, तो जैसे ही वो अपनी जांच करेंगे उसके बाद।